सबसे पहले सभी के व्हाट्सएप में ये वाली नोटिफिकेशन यहाँ ऊपर आ रही थी, जहाँ पे लिखा हुआ है switch to WhatsApp now soon, you will need the official WhatsApp to use this account. इसका मतलब होता था कि आपको ऑफिशियल व्हाट्सएप में स्विच होना है और यहाँ पे आपके पास मौका था कि आप लोग अपने डाटा का बैकअप लेके रख सकते हो, क्योंकि यहाँ पे सभी का व्हाट्सएप अभी बंद नहीं हुआ था। फिर कुछ दिनों के बाद व्हाट्सअप वालों ने क्या किया कि ऑटोमेटिक लॉगआउट वाली समस्या यहाँ पे डाल दी, यानी कि आप लोग जैसे ओपन करते थे अपने gb WhatsApp को ऑटोमेटिक वहाँ से लॉगआउट हो जा रहा था और फिर से आप लोग अपने नंबर को वेरीफाई भी नहीं कर पा रहे थे। और किसी किसी के तो डायरेक्ट यहाँ पे you need the official WhatsApp to login ये वाला नोटिफिकेशन आ गया और ये वाला आने के बाद ना ही आप लोग अपने gb WhatsApp को ओपन कर पाओगे, ना ही अपना बैकअप ले पाओगे। तो सबसे पहले जो बैकअप की बात रही कि क्या मैं बैकअप ले सकता हूँ, देखिए यदि आपका gb WhatsApp कुछ इस प्रकार से बंद हो चुका है तो अब आप लोग अपना बैकअप नहीं ले पाओगे, पहली बात। और दूसरी बात, क्या आप लोग फिर से gb WhatsApp को यूज कर पाओगे या नहीं कर पाओगे? तो देखिए यदि आपके gb WhatsApp में ये वाली समस्या आ रही है और आप लोग चाहते हो कि मैं अपना gb WhatsApp का इस्तेमाल करूं, तो अभी के समय आप लोग gb WhatsApp का इस्तेमाल उस मोबाइल नंबर से नहीं कर पाओगे। आप लोग दूसरे नंबर से gb WhatsApp का इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन जिस नंबर पर ये वाली समस्या आई है आप लोग उस नंबर से gb WhatsApp का इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे, ना ही कोई अदर third party WhatsApp का इस्तेमाल कर पाएंगे जिस नंबर पर आपको ये वाली समस्या आ रही है, क्योंकि व्हाट्सएप को पता चल गया है कि आप लोग अपने इस नंबर से यहाँ से third party WhatsApp का इस्तेमाल कर रहे थे, इसीलिए आपके व्हाट्सएप पे यहाँ पे ये वाली समस्या दी है। अब यदि आप लोग ये पूछोगे कि क्या मैं बाद में कभी फिर से gb WhatsApp का इस्तेमाल कर पाऊंगा, तो मान लीजिए gb WhatsApp के जो डेवलपर है वो अपने सेटिंग में कुछ ऐसा फीचर डाल दे जो व्हाट्सएप वाले नहीं पता कर पाए कि आप कौन सा व्हाट्सएप का इस्तेमाल कर रहे हो, तो हाँ उस समय आप gb WhatsApp का इस्तेमाल कर पाओगे। लेकिन अभी के समय में व्हाट्सएप को पता चल जा रहा है कि आप लोग अपने नंबर को किस अकाउंट में रजिस्टर कर रहे हो, gb WhatsApp में कर रहे हो, एफएम में कर रहे हो, ऑफिशियल में कर या बिजनेस अकाउंट में कर रहे हो, तो उन्हें पता चल जाता है और पता चलने के बाद वहां से आपके नंबर पर ये वाली समस्या यहाँ पे डाल देती है। और जैसे कि मान लीजिए आपके ऑफिशियल व्हाट्सएप में आप लोग प्ले स्टोर से व्हाट्सएप डाउनलोड करते हो और वहीं पे आपको ये वाली समस्या आ रही है, तो आप लोग इसे कैसे ठीक कर सकते हैं, चलिए उसे मैं आपको बता देता हूँ। तो देखिए आपको यहाँ पे क्या करनी है, इसका जो सॉल्यूशन का जो तरीका है, ओपन करने का तरीका क्या है, आप लोग व्हाट्सएप मैसेंजर प्ले स्टोर पे सर्च करना, पे व्हाट्सएप सर्च करना। सर्च करने के बाद देखेंगे यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, ऐप सपोर्ट लिखा हुआ है, आप लोग इस पर क्लिक करना और यहाँ से देखेंगे आता है इसका ईमेल, यानी कि आप लोग व्हाट्सएप तक अपनी बातें पहुंचाओगे कि मैं अपना ऑफिशियल व्हाट्सएप पे यूज कर रहा हूँ लेकिन यहाँ से मुझे कोई समस्या नहीं मिल रही है, मेरा व्हाट्सएप ओपन नहीं हो रहा है। तो आपको यहाँ पे क्या लिखना है और यहाँ से क्या करना है, आप इस पर क्लिक करना है, यहाँ से आपकी गैलरी ओपन होगी और यहाँ से आपको जो समस्या आ रही है उसका एक स्क्रीनशॉट यहाँ पे लगा देना। जैसे कि मुझे ये वाली समस्या आ रही थी तो मान लो तो मैं यहाँ से इसे लगा देता हूँ। और यहाँ से क्या करना होता है, आपको मैसेज लिखना होता है, आपको क्या लिखना है ताकि आपको यहाँ से व्हाट्सअप से जल्दी रिप्लाई आ जाए, वो मैं आपको बताता हूँ। और एक तरीका क्या होता है व्हाट्सअप से कॉन्टैक्ट करने का, आप लोग आ जाना गूगल क्रोम पे और गूगल क्रोम पे आप आने के बाद यहाँ पे आप लोग सर्च करते हो कॉन्टैक्ट व्हाट्सअप, सिंपल यहाँ पे लिखना कॉन्टैक्ट व्हाट्सअप, मैं जैसे कि लिख रहा हूँ यहाँ पे, आपको भी ऐसे लिखना कॉन्टैक्ट व्हाट्सअप। और यहाँ पे देखिए सबसे टॉप पे आ जाता है व्हाट्सअप डॉट कॉम कॉन्टैक्ट, तो आप लोग इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे देखें क्या लिखा हुआ है, WhatsApp messenger support contact us, आप इस पर क्लिक करेंगे और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको अपना मोबाइल नंबर देना है, इसके नीचे अपना ईमेल आईडी और फिर से वही ईमेल आईडी देना है। और चूंकि हम लोग अपना व्हाट्सअप एंड्रॉयड में इस्तेमाल कर रहे थे तो एंड्रॉयड रहने देना है। और यहाँ पे देखिए फिर से आपको मैसेज लिखने के लिए कह रहा है कि आपको क्या समस्या आ रही है, तो आप लोग अपनी समस्या को जितना अच्छे तरीके से लिखोगे व्हाट्सअप आपकी समस्या को उतने अच्छे तरीके से समझ पाएगा। तो आपको यहाँ पे क्या लिखना चाहिए उससे मैं आपको बता देता हूँ, आप लोग एक बार ये ट्राई कर सकते हो। आपको एक मैसेज दी गई है, आप लोग इसे कॉपी कर सकते हो या तो ऐसे करके नीचे आना और नीचे आने के बाद यहाँ पे देखिए ये मैसेज लिखा हुआ है, तो यहाँ से आप लोग इसे कॉपी करना। चलिए मान लेता हूँ मैं ऐसे ही कॉपी करता हूँ। तो यहाँ से कॉपी करने के बाद जैसे कि आपको क्या करना है, यहाँ पे आना है और इस मैसेज को पेस्ट कर देना है। और यहाँ पे आपको एक चीज़ करनी, क्या करनी है, आपको यहाँ पे अपना व्हाट्सअप नंबर देना है और यहाँ पे अपना ईमेल आईडी देना है। फिर नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक करेंगे, फिर सेंड क्वेश्चन का ऑप्शन आएगा, सेंड क्वेश्चन पे क्लिक कर देंगे, मैसेज व्हाट्सअप के पास चली जाएगी। और नहीं तो आप लोग यहाँ से भी करना चाहते हो तो यहाँ से भी वही मैसेज को सेम पेस्ट करेंगे और पेस्ट करने के बाद देखेंगे यहाँ पे क्या करना, आपको अपना व्हाट्सअप नंबर देना है, यहाँ पे ईमेल आईडी देना है और सब्जेक्ट में आपको क्या लिखना है, सब्जेक्ट में आपको लिख देना है you need the official WhatsApp to log in. जो समस्या आ रही है सभी के व्हाट्सअप पर तैयार है, तो आपको इसे यहीं से कॉपी कर लेना और इतना यहाँ पे डाल देना, सिर्फ इतना ही डालना। जैसे कि मैं आपको दिखाऊं, यहाँ पे डालना आपको you need the official WhatsApp to log in और फिर इसके बाद क्या करना है, यहाँ पे सबमिट कर देना है। सबमिट करने से पहले आपको यहाँ पे अपना व्हाट्सअप नंबर और यहाँ पे अपना ईमेल आईडी जरूर देना है। इतना करने के बाद 24 से 48 घंटे के अंदर व्हाट्सअप से आपको रिप्लाई आ जाता है। और यदि आप लोग फिर भी अपना नंबर gb WhatsApp में ट्राई करोगे तो आपका gb WhatsApp कभी भी नहीं खुलेगा और आपका नंबर हमेशा के लिए बैन कर दिया जाएगा। तो आप लोग अभी व्हाट्सअप मैसेंजर का इस्तेमाल करो, इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। और आपको यदि कोई third party WhatsApp चलानी है तो आप लोग किसी दूसरे नंबर से चला सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन जिस नंबर से आपको ये वाली समस्या आ रही है तो आप लोग उस नंबर से फिर से gb WhatsApp का इस्तेमाल नहीं कर पाओगे। और लास्ट में जो कह रहा है कि मैं बैकअप ले पाऊंगा कि नहीं ले पाऊंगा, तो आप लोग बैकअप नहीं ले पाओगे।